कल मैंने ख़दिया था वो लागू हो गया दस वजे लड़का करके बैठेगा अब अब वो दस मिनेट पहले नहीं आएगा कीचर भी 15 मिनेट पहले आ जाएगा इसका मतलब आप लोगों को पढ़ाई से कोई मतलब नहीं रहा विधान सभा का बजट सत्र चल रहा है अज़रान लगितार विपक्स के द्वारा सवाल किया जा रहा है बिहार में स्कूलों के टाइमिंग को लेकर अज़रान एक बार फिर से आज विधान सभा की बजट सत्र के दौरान मुख्यमंतरी नितीश कुमार ने बहार की सरकारी स्कूलों के विधाले के टाइमिंगों को लेकर एक बड़ा आदेश आरी किया है मुख्यमंतरी नितीश कुमार ने कहा है कि विधाले की समय में बदला होगा यानि सुबह 10 बजे से शाम 5 बजे तर बहार की सभी सरकारी स्कूल चलेंगे सुबह 9.45 में सभी सिक्षकों को स्कूल पहुचना होगा और शाम 5 बजे के बाद जब सभी बच्चे स्कूल से बाहर निकल जाएंगे तभी सभी सिक्षक स्कूल से जाएंगे कि अज़रान क्या कुछ कह रहे हैं मुक्के मंतिरिंती इश्कुमार वो जारा सुनिया था वो लागू हो गया है अरे जानो भाई अरे सुनिया मानिये मुक्मंदी बोला हला करियेगा कालि ही हमने कह दिया है आप जान लीजिये जो होगा दस बजे से लेकर के चार बज़े तक के लिए और सिक्षकों सुना आप नहीं जानते हैं सिक्षकों को अरे अरे आप पढ़े नहीं है सुना करिया ना आप जानते हैं सुनिया हम कह रहे हैं ध्यान सुन लीजिये कल ही हमने कह दिया है पढ़ाई का तो दस से चार लेकिन टीचर्स को जो बच्चे दस वजे से पढ़ेंगे तो टीचर को पंद्रह मिनिट पहले आ जाना चाहिए यही तरीका है अरे क्या बात करते हैं दस वजे दस वजे लड़का आखर के बैठेगा अब वो दस मिनिट पहले नहीं आएगा टीचर भी पंद्रह मिनिट पहले आ जाएगा ताकि बच्चों की पढ़ाई दस वजे से और चार वजे तक पढ़ाई पुरी हो जाएगी तो वो पंद्रह मिनिट के बाद चला जाएगा यही है नियम पहले से इसका मतलब आप लोगों को पढ़ाई से कोई मतलब नहीं रहा हमको लगता है इनलों को मालूम नहीं है टीचर को हमेशा बच्चों बच्चियों के दस मिनिट पंद्रह मिनिट पहले स्कूल में आना पड़ता है तो उसको तो पंद्रह मिनिट पहले आही जाना पड़ेगा कोलेज में और जब सारे बच्चे को भेज देगा उसके दस-पंद्रह मिनिट के अंदर चला जाएगा यही तरीका है यही हमने कह दिया कोई धर-धर नहीं करेगा और कोई धर-धर करेगा तो एक्सन होगा अरे आप जानिये ना पहले कुछ पढ़े है कि नहीं पढ़े है अब अब अदेश सुनेंगे आपके तो आपने सुना मुख्य मंतरी ने क्या कहा सिक्षा दुबाद के अपर मुख्य सचीफ के के पाटक के अदेश को फिट सद और आया है और कहा है कि स्कूलों के ट्रैमिंग में बदला होगा सुबर दस बज़े सी सामपाथ बज़े तक ही सभी सरकारी स्कूल चलेंगे ऐसे ही तुमाम अब्देश के लिए बनेड़ हैं अन्बिसी 24